ये वो monitor है जिसको मैंने अपने पर्सनल यूज़ के लिए अपने डेस्क पे लगा रखा है और इस monitor से मुझे प्यार हो चुका है। इस monitor के अंदर में आपको काफ़ी बढ़िया बढ़िया फीचर्स देखने को मिलते हैं। IPS panel के साथ में आता है, 24 इंचेस का ये monitor है, USB-C कंपैटिबल है, साथ में इसमें यूएसबी के पोर्ट्स भी हैं, बिल्ट इन स्पीकर भी है, काफ़ी कुछ है। सारी बातें करेंगे इस वीडियो में। हालांकि ये डेडिकेटेड रिव्यू नहीं होने वाला, मैं खाली आपको अपने इनिशियल इंप्रेशंस बताने वाला हूँ। ये है AOC का monitor, मॉडल इसका 24P2C। यहाँ पे कुछ स्पेक्स मेंशन कर रखी है, अनबॉक्स करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले कुछ केबल्स देखने को मिल रही हैं, तो केबल्स की बात करते हैं। टाइप सी टू सी वाली केबल है यूएसबी ए कनेक्टर के साथ में, तो इसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, क्योंकि टाइप सी वाला जो आपको है यहाँ पर डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है। उसके अलावा आप HDMI की केबल मिल जाती है, साथ ही में एक डीपी केबल भी आपको मिल जाती है और यह है इसकी पावर केबल। डॉक्यूमेंटेशन मिल जाती है यहाँ पे कुछ देखने के लिए। स्टैंड की बात करूं तो स्टैंड इसका काफी अच्छा है, हैवी बिल्ड है। स्टैंड के नीचे में एक प्लेट दे रखी है जो रोटेट होती है, तो अपने monitor को आप जो है स्विवल भी कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे नीचे स्क्रू दे रखा है जिसपे स्टैंड आपका माउंट होगा। स्टैंड की क्वालिटी डेफिनेटली काफी ज्यादा अच्छी है, हाइट एडजस्टेबल स्टैंड है ये, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। स्टैंड को यहाँ पे बस इस तरह से आपने कस देना है, स्टैंड यहाँ पे फिक्स हो चुका है। ये है monitor. Monitor के बैक साइड में मैं स्टैंड को फटाफट से लगा देता हूँ, फिर बात करते हैं monitor की। पोर्ट्स की बात करते हैं, यहाँ पे आपको डीपी का पोर्ट मिल जाएगा, HDMI का पोर्ट मिल जाएगा, टाइप सी का पोर्ट मिल जाएगा। टाइप सी के पोर्ट से आप डिस्प्ले ले सकते हो। अगर आपके पास मैकबुक है या फिर कोई भी विंडोज लैपटॉप है जो टाइप सी के डिस्प्ले को सपोर्ट करता है, तो उसको आप यहाँ टाइप सी की केबल की मदद से कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में टाइप बी का पोर्ट है जो USB Hub के काम आएगा। उसके बाद में दो यूएसबी के पोर्ट यहाँ पे है, एक 3.5 mm ऑडियो जैक है। इसी के साथ में साइड में आपको दो यूएसबी के पोर्ट और देखने को मिल जाते हैं और नीचे केंसिंगटन लॉक भी दे रखा है। इसके अंदर दो दो वाट के दो स्पीकर भी हैं। हाइट को यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो। स्पीकर ऊपर की तरफ जो ग्रिल लगी है ना, उसमें लेफ्ट और राइट साइड में स्पीकर लगे हुए हैं। पाइवट फंक्शन भी है, तो यहाँ पे आप monitor को इस तरह से रोटेट कर सकते हो। डेस्कटॉप पब्लिशिंग में काफी ज्यादा काम आता है ये फीचर, और अपने हिसाब से दोनों तरफ रोटेट आप इसको कर सकते हो। साथ ही में इसमें टिल्ट का फंक्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। तो यार यहाँ पे स्टेबिलिटी अच्छी है monitor की, वॉबल वगैरह भी ज्यादा यहाँ पे नहीं करता है, और यहाँ पे स्टैंड की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी। स्क्रीन की बात करते हैं, यहाँ पे आपको IPS panel मिल रहा है, ट्वेंटी इंचेस का monitor है। यहाँ पे कलर की जो एक्यूरेसी है ना वो काफी ज्यादा अच्छी लगी मुझे। फ्लिकर फ्री टेक्नोलॉजी के साथ में आता है, साथ ही में आपको लो ब्लू लाइट का मोड भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। refresh rate की बात करूं तो यहाँ पे आपको 75 Hz का मिलता है और यहाँ पे आपको जो है ना 4 मिली सेकंड का रिस्पॉन्स टाइम भी देखने को मिलता है। साथ ही में इसमें इनबिल्ट केवीएम स्विच भी दे रखा है। बेजल्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि ये 3 साइड फ्रेमलेस डिजाइन के साथ में आता है। बस बॉटम में आपको चिन मिलेगी जहां पे बटन दे रखे हैं। एक बार इसके स्पीकर की क्वालिटी आपको टेस्ट करके मैं बताता हूँ। स्पीकर दे रखे हैं, ये अच्छी बात है। एंड स्पीकर की यहाँ पे क्लैरिटी भी आपको ठीक ठाक मिल जाएगी। बाकी आप जो है अपने ऑब्वियसली यार स्पीकर सिस्टम तो लगा ही सकते हैं। अब यहाँ पे बटन्स की बात करते हैं, यहाँ पे आपको जो है डेडिकेटेड बटन दे रखे हैं पावर के लिए या फिर इसके मेन्यू को एक्सेस करने के लिए। तो थोड़ा सा मेन्यू भी आपको मैं इसका जो है वो दिखा देता हूँ एक बार।
सिंगल स्विच की मदद से आप जो है डिस्प्ले यहाँ पे जो है अपना चेंज कर सकते हैं कि आपने डिस्प्ले किससे ले रखा है। उसके अलावा अगर मैं मेन्यू की बात करूँ तो आपको यहाँ पे ल्यूमेंस के अंदर में यहाँ पे सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, कलर टेम्परेचर वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, पिक्चर बूस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसी के साथ में लैंग्वेज का ऑप्शन है। यहाँ पे डेडिकेटेड गेम मोड भी दे रखा है जिसमें आपको ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा भी कुछ सेटिंग्स दे रखी है, तो गेम कलर वगैरह को एडजस्ट करना हो, लो ब्लू लाइट को यहाँ पे ऑन ऑफ करना हो, अडेप्टिव सिंक का ऑप्शन आपको मिल जाता है। उसके अलावा यहाँ पे आपको फ्रेम काउंटर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल फीचर्स इसमें काफी अच्छे दे रखे हैं। बढ़िया बात यह है कि जो इसमें टाइप सी का पोर्ट दे रखा है ना, उससे आप डिस्प्ले तो ले, ले ही सकते हैं, साथ ही में आपके जो टाइप सी वाला पोर्ट है ना वो 65 वॉट की आपकी चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। तो अगर आपने लैपटॉप वगैरह टाइप सी से कनेक्ट कर रखा है तो वो डिस्प्ले तो देगा ही देगा, साथ में वो लैपटॉप इससे चार्ज भी होता रहेगा। बाकी मोबाइल फोन भी आप इससे चार्ज कर सकते हैं। बाकी इसमें बिल्ट इन USB hub दे रखा है, अगर आप टाइप सी से डिस्प्ले नहीं लेते हैं तो इसके जो टाइप बी वाला पोर्ट है उसको अपने पीसी पे कनेक्ट करके एज अ हब आप इस monitor के यूएसबी को यूज कर सकते हैं। तो ये मेरे इनिशियल इंप्रेशन है, मुझे अच्छा क्या लगा, flat display, three side frameless design, मुझे फ्लैट डिस्प्ले की जरूरत थी, पाइवट का फंक्शन मिल जाता है और बेसिकली मैं इसको इसी ओरिएंटेशन में यूज करने वाला हूँ अपने सेटअप पे। मेरे सेटअप की वीडियो देखनी है तो मुझे कमेंट जरूर करना। IPS panel है, कलर एक्यूरेसी यहाँ पे काफी अच्छी लगी मुझे। तो एडिटिंग वगैरह के लिए आप जो है कलर ग्रेडिंग वगैरह काम करते हैं तो इस monitor को आप कंसिडर कर सकते हैं। 24 इंचेस का monitor है, monitor की जो ओवरऑल क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। मैं इस monitor को भी लगातार यूज़ कर रहा हूँ, बस मैं अपने इनिशियल इंप्रेशन आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहता था। डेडिकेटेड रिव्यू चाहिए तो ज़रूर कमेंट करना, मैं इसका डेडिकेटेड रिव्यू लेके आऊँगा। खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट कर सकते हैं। कोई सवाल है तो मिलूंगा अगले वीडियो में कुछ और गैजेट्स के साथ में।